आज की मूवी एक काफ़ी इंटरेस्टिंग मूवी है और आपने कहीं ना कहीं इस मूवी के कुछ रील्स देखे होंगे। खैर, अब बिना समय गवाए डायरेक्ट करते हैं इस मूवी को स्टार्ट। तो काफ़ी साल पहले एक काफ़ी बड़ी हवेली में एक इंसान जिसका नाम होता है फर्नांडिस, जो कि लोगों को अपने घर में एक गेम खिलाया करता था। इस गेम का सिंपल उसूल है, आपको एक चाबी ढूंढना है और एक साइड से जाकर दूसरी साइड से आना है, और जब आप दूसरे रास्ते की तरफ बढ़ रहे होगे तब बीच में इसी फैमिली के कुछ मेंबर्स आपको मारने की कोशिश करेंगे, तो उन सभी को चकमा देकर आपको वापस इस जगह पर आना है। उसके बाद ये औरत आपको दो पर्चियाँ देंगी। अब एक पर्ची में लिखा होगा win और दूसरी पर्ची में लिखा होगा Run. Win का मतलब सिंपल है कि आप जीत चुके हो, पर Run का मतलब है कि अब आपको यहाँ से भागना पड़ेगा। और जब आप भागते हो तब इसी फैमिली के मेंबर्स आप पर अटैक करते हैं। पहले मैं आपको इस फैमिली के मेंबर्स से मिलाता हूँ। इस आदमी का नाम मैंने आपको पहले बता दिया, फर्नांडिस। इस ब्लैक सूट वाली लड़की का नाम होता है क्लारा। ये दूसरी लड़की होती है फर्नांडिस की बेटी। ये बूढ़ी औरत होती है फर्नांडिस की माताजी, जिसको कम दिखता है। और ये छोटी लड़की होती है फर्नांडिस की छोटी बेटी। तो पुराने समय में ये गेम काफी लोग यहाँ पर खेलने आया करते थे, जहाँ पर आप जितना पैसा लगाओगे, अगर आप इस गेम को जीत जाते हो तो आपको उस पैसे का 50 गुना ज्यादा पैसा मिलेगा। और जैसा कि हम लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर तीन लोग ये गेम खेल रहे हैं। अब इन तीनों में से कभी एक को ये बच्ची मार देती है अपने तीर कमान से, और जो एक बंदा आखिर में बचता है वो एक Run की पर्ची चुन लेता है, और जैसे ही यहाँ से वो भागने वाला होता है वो भी मारा जाता है, क्योंकि ये गेम का रूल है और फर्नांडिस रूल का काफी पक्का है। उसने अपने गेम्स के रूल्स के लिए अपने बेटे तक को मार दिया था, जो कि क्लारा का पति था, यानी कि क्लारा फर्नांडिस की बहू है। पर ऐसे गेम खिलवाना एक क्राइम है जहाँ पर आप किसी को मार रहे हो। तो अब सारे गांव वाले और पुलिस वाले इकट्ठा होकर इस हवेली के पास आते हैं, और ये पुलिस वाला कहता है फर्नांडिस से कि चुपचाप अपने आप को पुलिस के हवाले कर लो। पर फर्नांडिस ऐसा नहीं चाहता था, वो यहाँ पर गांव वालों पर अटैक कर देता है। अब इस हवेली के अंदर चार पांच लोग हैं और हवेली के बाहर काफी लोग हैं, तो ये सारे लोग हवेली पर हमला कर देते हैं पेट्रोल बम मार के, और इस पूरी हवेली में आग लग जाती है और फर्नांडिस की पूरी फैमिली मर जाती है। पर फर्नांडिस मरते हुए एक बात कहता है कि ये गेम खिलाना मेरा पुश्तैनी काम है और मैं ये काम कभी नहीं रोकूंगा। और अब काफी साल बीत चुके हैं और ये सन है सन 2023। अब यहाँ पर कुछ चोरों का पीछा पुलिस कर रही होती है और ये चोर एक म्यूजियम में घुस जाते हैं। इन चोरों का मेन आदमी होता है ये प्रोफेसर। ये सभी चोर अपने बॉस को बुलाते हैं प्रोफेसर, और इस दुकान के मालिक का नाम होता है भीम। तो भीम इनसे कहता है कि आपको कुछ लेना है, तो प्रोफेसर कहता है हाँ मुझको लेना तो है पर मैं बाद में तुमको बताऊंगा। कि तभी यहाँ पर पुलिस आ जाती है और प्रोफेसर कहीं अंदर छुप जाता, और जहाँ पर प्रोफेसर छुपा होता है वो क्या देखता है कि वहीं पर एक सीक्रेट दरवाजा है, और उसको मालूम चलता है कि यहाँ पर दो नंबरी काम होता है और इन सभी के पास अखंड पैसा होता है। तो प्रोफेसर की तो दिमाग की बत्ती जल जाती, वो डिसाइड करता है कि वो यहाँ से चोरी करेगा। अब जो भीम का बॉस होता है उसका नाम होता है बेबी। तो बेबी के पास उसका एक चेला आता है और कहता है कि बॉस मैं आपके लिए एक खबर लेके आया हूँ। हमारे शहर का एक आदमी है जो कि काफ़ी रईस है, अगर हम उसके घर पे चोरी करेंगे तो हमारे पास काफ़ी माल हो जाएगा। तो ये चेला जिस आदमी के बारे में बात कर रहा होता है उसका नाम होता है फ्रांसिस, और भीम फ्रांसिस को जानता है। भीम कहता है अरे बॉस नहीं, वो इस शहर का काफ़ी बड़ा डॉन है, वो लोगों को इतनी आसानी से मारता है जैसे उसके लिए ये सब आम बात हो, वो काफ़ी खतरनाक आदमी है। तब ये बॉस कहता है मेरा नाम बेबी है, मैं बेबी हूँ नहीं, तू पैसे मेरे से लेता है और तारीफ किसी और की करता है, अब तो मैं वहीं पर चोरी करूंगा। अब यहाँ पर बेबी का प्लान है फ्रांसिस के घर में चोरी करने का और प्रोफेसर का प्लान है बेबी के अड्डे से चोरी करने का। और अब हमको दिखाया जाता है फ्रांसिस का बेटा जो कि थोड़ा पैदल होता है दिमाग से, जिसका नाम होता है बैनी। तो दरअसल आज बैनी की शादी होती है, तो बैनी और उसकी सारी फैमिली शादी में जाने वाली है और पीछे से बेबी आकर यहाँ पर चोरी करेगा और प्रोफेसर बेबी के अड्डे पर चोरी करेगा। तो बेबी और प्रोफेसर दोनों ही अपने मिशन के लिए निकल जाते हैं और इस शादी में हमारी मुलाकात होती है हमारे इस मूवी के हीरो की, जिसका नाम होता है सतीश। तो बैनी की जिससे शादी होने वाली है उस लड़की की बहन का बॉयफ्रेंड है सतीश। पर यहाँ पर गाना बजाना खत्म होने के बाद इन सभी को मालूम चलता है कि बैनी की जिससे शादी होने वाली थी वो लड़की यहाँ से छूमंतर हो चुकी है, यानी कि वो भाग चुकी है। तो अब बैनी तो वैसे ही चटका था, वो यहाँ पर गुस्सा होता है और कहता है कि साला मेरे से 25 लाख रुपए लिए इन लड़की वालों ने और मुझको लड़की भी नहीं दी। कि तभी उसकी नज़र जाती है सतीश की गर्लफ्रेंड पर, जिसका नाम होता है सोफिया। तो बैनी यहाँ पर दो ऑप्शन देता है, या तो मेरे 25 लाख रुपए वापस करो या तो मुझे इस लड़के से शादी करने दो। तो जब ये बात मालूम चलती है सतीश को तो वो थोड़ा बहुत दुखी हो जाता है कि मेरी गर्लफ्रेंड की शादी मैं किसी और के साथ कैसे होने दे सकता हूँ। तो सतीश भाई साहब क्या करते हैं, बैनी को ही किडनैप कर लेते हैं और दूसरी तरफ फ्रांसिस के घर यानी कि बैनी के फादर के घर में बेबी यहाँ से सारा पैसा और गहने लेकर छूमंतर हो जाता है। अब यहाँ पर सतीश लगाता है फोन फ्रांसिस को और वो बात करता है फ्रांसिस की बीवी से, क्योंकि फ्रांसिस होता है एकदम गुस्सैल आदमी। तो सतीश बैनी की माँ से कहता है कि मुझे ना 25 लाख रुपए चाहिए, तब मैं तुम्हारे बेटे को छोड़ूंगा। तो उसकी माँ कहती है अरे बेटा 25 लाख बस, मैं तुमको 50 लाख दे दूंगी, बस मेरे बच्चे को कुछ मत करना। कि तब ये लोग क्या देखते हैं कि इनकी कार किसी ने चोरी कर ली और ये चोर होता है प्रोफेसर। दरअसल प्रोफेसर को बेबी के अड्डे पर जाकर चोरी करनी थी और उसके पास गाड़ी थी नहीं, तो वो इत्तेफाक से इनकी ही गाड़ी चोरी करके ले जाता। और डिग्गी में कौन होता है, बैनी। तो जब प्रोफेसर पहुंच जाता है बेबी के अड्डे पे, तब बैनी उसको यहाँ से मार के भाग जाता है। और जब ये लोग अंदर चोरी करते हैं तब इनको मालूम चलता है कि इस गोदाम में कुछ भी नहीं है। और जब यहाँ पर बेबी और उसकी गैंग आ जाती है तब ये प्रोफेसर बेबी को बांध देता है और कहता है कि मुझे पैसे दो। तब बेबी कहता है तू मुझे मार ले, चाहे तू जो भी कर ले, मैं तेरे को एक फूटी कौड़ी नहीं दूंगा। तब प्रोफेसर कहता है भाई 500 ही दे दे, इतनी मेहनत से हम लोग यहाँ पर आए हैं, पेट्रोल का ही निकल जाएगा। तो यहाँ पर भीम आता है पूरे पैसे के साथ और कहता है बस तेरे को 500 ही चाहिए ना, ये ले 2000 का, 1500 मेरे को वापस कर दे। पर यही तो प्रोफेसर की चाल थी, वो यहाँ से सारा पैसा लेकर चला जाता है और इस पैसे को रख देता है उसी कार की डिक्की में। पर तब तक सतीश और उसके दोस्तों ने अपनी कार की लोकेशन पता कर ली थी और वो लोग इस कार के ही अंदर बैठे थे। और जैसे ही प्रोफेसर इस बैग को इस कार के डिक्की में रखता है, ये लोग कार को लेकर यहाँ से भाग जाते हैं। यानी कि फ्रांसिस का पैसा जो कि बेबी चुरा कर लाया था वो प्रोफेसर ने ले लिया और अब वो प्रोफेसर से सतीश के पास पहुंच गया। तो सतीश इस सारे पैसों में से सिर्फ 25 लाख रुपए लेता है और सोफिया को दे देता है और कहता है कि उस बैनी और उसकी फैमिली को ये पैसे लौटा देना। और बाकी बचा हुआ पैसा सतीश के दोस्त ले गए थे। और वो लोग क्या देखते हैं कि रास्ते में पुलिस की चेकिंग चल रही और ये दोनों ही घबरा के गाड़ी को एक दूसरे रास्ते पर डाल देते हैं। और अब पुलिस को इन पर शक होता है और पुलिस इनका पीछा करती है और ये लोग अंदर घुस जाते हैं एक हवेली के कि तभी थोड़ी देर बाद यहाँ पर पुलिस आती है और इनको पकड़ के अपने साथ ले जाती है। और अब होता है नया सवेरा और हमको दिखाया जाता है फ्रांसिस की बीवी का चेहरा, जो कि यहाँ पर फ्रांसिस से कहती है कि वो लड़की वालों ने पैसे लौटा दिए हैं, ये रहे तुम्हारे पैसे पूरे के पूरे 25 लाख रुपए। कि तभी यहाँ पर फ्रांसिस नोटिस करता है कि ये बैग जाना पहचाना लग रहा, ये उसी के ठेके का बैग होता है। अब सोफिया को क्या मालूम कि ये पैसा फ्रांसिस का ही था, जैसा बैग सतीश ने उसको दिया वैसा ही बैग उसने यहाँ पर लौटा दिया। पर अब फ्रांसिस समझ जाता है कि ये लड़की जानती है कि मेरा सारा पैसा कहाँ पर है। और अब फ्रांसिस पहुंच जाता है सोफिया के घर में और उसे कहता है कि मेरा सारा पैसा कहाँ पर है, अगर तू नहीं बताएगी तो मैं तेरी सारी फैमिली को यहीं पर सुला दूंगा। तब सोफिया कहती है कि ये सारा पैसा मुझे सतीश ने दिया। और अब फ्रांसिस फोन लगाता है सतीश को और धमकी देता है कि अगर तू मेरा पैसा लेकर यहाँ पर नहीं आया तो मैं तेरी लवर के साथ साथ उसकी फैमिली को भी यही निपटा दूंगा। और अब सतीश काफी परेशान हो जाता है कि तभी सतीश के पास पुलिस स्टेशन से फोन आता है, जहां पर पुलिस कहती है सतीश से कि तुम्हारे दो दोस्त यहां पर दारू के साथ पकड़े गए हैं। तो सतीश थाने जाकर उनको छुड़ा लेता है और उनसे पूछता है कि वो सारा पैसा कहाँ पर है। तो ये दोनों ही बताते हैं कि जब ये हवेली के पास गए थे तब इन दोनों ने ही वो बैग उसी हवेली के पास खड़ी एक कार के पास छुपा दिया था। और अब ये तीनों ही यहाँ पर उस हवेली के अंदर जाते हैं और जिस जगह पर इन लोगों ने बैग छुपाया था वहां पर वो बैग नहीं होता। और ये लोग क्या देखते हैं कि कोई इंसान इस बैग को घसीट कर अंदर ले गया। हम लोग यहाँ पर क्या देखते हैं कि ये हवेली एक भूतिया टाइप की होती है। दरअसल ये वही हवेली है जहाँ पर फर्नांडिस गेम खिलाया करता था। अब मेरी तरह आपको भी पहले ऐसे ही लगा होगा कि ये बैग फर्नांडिस ही खींचकर अंदर ले गया होगा, पर नहीं। दरअसल जब सतीश के दोनों दोस्त सतीश को उस बैग के बारे में बता रहे होते हैं तब यहाँ पर एक आदमी इनकी बातें सुन लेता है और इन तीनों के आने से पहले ही उस आदमी ने इस बैग को अपने पास रख लिया। पर सतीश उस आदमी को ढूंढ लेता है और अब सतीश और इस आदमी की गैंग के बीच में हाथापाई स्टार्ट हो जाती है और गलती से वो पैसे का बैग एक मशीन के ऊपर गिर जाता है और ये मशीन पे जैसे ही लोड पड़ता है ये मशीन चालू हो जाती है। और इस मशीन के चालू होने का मतलब है win और run गेम दोबारा से स्टार्ट हो गया। और यहाँ पर आ जाती है फर्नांडिस की आत्मा, जो कि सतीश और उसके दोस्तों को इस गेम के नियम समझाता है। वो कहता है वो कहता है कि तुमने जितना पैसा यहाँ पर लगाया है, तुमको उस पैसे का पचास गुना ज़्यादा पैसा मिलेगा। बस तुमको एक डोर से जाना है और दूसरे डोर से वापस आना है और उस एक डोर से जाने के बाद जो भी क्लू या जो भी की तुमको मिलेगी, वो सभी चीज़ें तुम्हारी आगे इस्तेमाल होंगी। और दूसरी तरफ हम लोग क्या देखते हैं कि बैनी अपने ही फादर पर अटैक कर देता है और सोफिया को यहाँ से छुड़ा लेता है और सोफिया से कहता है तू जा। दरअसल बैनी ये सब इसलिए करता है ताकि वो सोफिया का पीछा कर सके और उसको मालूम चले कि सतीश कहाँ पर है, जिससे वो सारा पैसा भी ले ले और सतीश को भी मार दे और बाद में सोफिया से शादी कर ले। प्लान काफ़ी बचकाना है, पर बैनी भी तो बचकाना है। तो बैनी अपने पिताजी के काफ़ी खास आदमी के साथ सोफिया का पीछा करने लगता है। अब सोफिया को प्रोफेसर देख लेता है और प्रोफेसर सोफिया को किडनैप कर लेता है क्योंकि उसको मालूम था कि जिस बंदे ने उसकी गाड़ी चुराई है ये लड़की उसी की गर्लफ्रेंड है। तो सोफिया यहाँ पर फोन लगाती है सतीश को और यहाँ पर फोन उठाता है फर्नांडिस और वो यहाँ पर अपनी हवेली का पता बता देता है और अब प्रोफेसर उसी हवेली की तरफ निकल जाता है और प्रोफेसर को यहाँ पर बेबी देख लेता है और बेबी को यहाँ पर बैनी देख लेता है। यानी कि अब ये सभी लोग उसी हवेली की तरफ बढ़ रहे हैं और दूसरी तरफ इन तीनों की हालत खराब हो रही है क्योंकि ये गेम उतना आसान नहीं है जितना लग रहा। इस घर की तीन आत्माएं उनके पीछे पड़ी हैं, एक तो ये छोटी बच्ची, एक तो ये छोटी बच्ची, दूसरी वो अंधी बुढ़िया और एक और औरत। कि तभी यहाँ पर प्रोफेसर भी आ जाता है और उसको मालूम चलता है कि इस हवेली के अंदर भूत है और अब उसकी हालत खराब हो जाती है और वो भाग के एक जगह पर छुप जाता है। अब प्रोफेसर के साथ यहाँ पर सोफिया भी आ चुकी थी और वो यहाँ पर हल्ला गुल्ला करने लगती है क्योंकि वो यहाँ पर भूत को नहीं देख पाती। पर जैसे ही सोफिया के सामने ये छोटी भूतनी आती है तो सोफिया की तो हालत खराब हो जाती है कि तभी यहाँ पर सामने आ जाता है सतीश एक वैक्यूम क्लीनर के साथ और वो इस भूतनी को चकमा देकर इस भूतनी के पीछे लगे हुए गुड्डे को खींच लेता है। दरअसल इस गुड्डे के पास ही एक चाबी थी, वही इस गेम का एक क्लू था। और इस क्लू को ढूंढने के बाद अब यहाँ पर आता है फर्नांडिस और इनसे कहता है कि अब दूसरा क्लू है लाइब्रेरी के अंदर, उस की को तुमको ढूंढना है और तब तुम थर्ड लेवल पर जाओगे। और अब यहाँ पर बेबी भी आ चुका है अपनी गैंग के साथ और जब ये लोग भी भूत को देखते हैं तो इनकी भी हालत खराब हो जाती है और ये लोग यहाँ से भागने लगते हैं। और अब बैनी की कमी थी, बैनी भी आ जाता है और अब ये लोग पहुंच चुके हैं लेवल थ्री पर। तो लेवल थ्री है एक भूल भुलैया, जहाँ पर इनको एक राइट दरवाज़ा ढूंढना है जिससे ये लोग हवेली के सेंटर पर पहुंचेंगे। अब यहाँ पर सतीश और उसके दोस्त और सोफिया मिलकर गेम खेल रहे थे, पर बाकी बचे सभी लोगों को गेम के बारे में कुछ भी नहीं मालूम था और इन सभी के काफी साथी यहाँ पर मारे जाते हैं, पर मेन मेन कैरेक्टर बच जाते। और अब फाइनली सतीश को वो दरवाज़ा मिल जाता है और वो जैसे ही चाबी लगाकर दरवाज़ा खोलता है यहाँ पर उसके ऊपर फायरिंग होने लगती है।
दरअसल ये फायरिंग कर रहा था फ्रांसिस, क्योंकि वो भी यहाँ पर आ चुका था। और बैनी और उसका नौकर एक गोदाम में गिर जाते हैं, जहाँ पर खून से कुछ लिखा होता है, जो कि बैनी पढ़कर हमको बताता है। यहाँ पर लिखा होता है कि इस हवेली में एक गेम होता है कि आप जितने पैसे लगाओगे, जीतने पर आपको उसका पचास गुना पैसा मिलेगा। ये गेम काफी सालों तक एकदम लॉयल गेम था, पर इस गेम के पीछे एक काफी बड़ा सीक्रेट है, जो कि बैनी हमको बताने वाला था कि तभी इस मूवी का सीन चेंज हो जाता है। और हमको दिखाए जाते हैं सतीश और उसके दोस्त, साथ में सोफिया, भीम, बेबी और प्रोफेसर। तो ये सभी लोग अब फाइनल राउंड में पहुंच चुके हैं, जहां पर क्लारा आकर दो पर्ची देखी, जिसमें से एक में लिखा हुआ रन और एक में लिखा होगा win. तो ये सभी लोग अब कोशिश करते हैं कि पहले उनकी बारी आए, पहले उनकी बारी आए। जहां पर भी ये चक्र रुकेगा उस इंसान की बारी आएगी। तो पहली बारी आती है भीम की और उसकी पर्ची में निकलता है रन, और वो जैसे ही भागता है ये छोटी सी भूतनी उसको यहाँ पर मार डालती है। फिर से क्लारा आती है, दोबारा से वो दोनों पर्ची यहाँ पर बिखेरती है और ये लोग क्या देखते हैं कि जो पर्ची पहले खुल चुकी है सिकुड़ सी गई है। तो ये लोग समझ जाते हैं कि अब win कौन सी पर्ची में लिखा होगा। और अगली बारी आती है बेबी की, और बेबी बड़ा खुश होकर उस पर्ची को खोलता है, पर इस पर्ची में भी लिखा था रन, और बेबी भी यहाँ पर भागते हुए मारा जाता है। और अब हमको दोबारा से दिखाया जाता है बैनी, जो कि हमको इस गेम का एक काफी बड़ा राज बता रहा था। अब जो लोग इस गेम को खेलते हुए तड़प तड़प कर मरे थे, और लोगों ने यहाँ की दीवारों पर लिखा था कि क्लारा चीटिंग करती है। दरअसल जब से क्लारा इस घर में आई थी, उसको इस गेम के बारे में मालूम चला, तब उसको बहुत प्रॉब्लम थी कि जब लोग इस गेम से काफी पैसा जीत कर चले जाते थे, तो उसने क्या किया, दोनों ही पर्ची में रन लिखना स्टार्ट कर दिया, जिससे कोई भी इंसान इस गेम को नहीं जीत पाता था। और ये बात जब क्लारा के हस्बैंड को मालूम चली तो क्लारा ने अपने हस्बैंड को भी मार दिया और फर्नांडिस से कह दिया कि तुम्हारा बेटा एक चीटर है, और फर्नांडिस ने अपने बेटे की बात बिना सुने ही उसको मार दिया। कि तभी यहाँ पर क्लारा आकर इन दोनों को ही पागल कर देती है। अब प्रोफेसर को भी मालूम चल चुका था कि सारा दोनों ही पर्ची मेरा लिख कर आ रहा, मैं कैसे बचूंगा। तो यहाँ से भागकर एक गेट के पास छुप जाता है। पर अब ये चक्र रुकता है सतीश पर, और सतीश को मालूम था कि इन दोनों ही पर्चियों में रन लिखा है। वो क्या करता है, एक पर्ची खा लेता है और फर्नांडिस से कहता है कि अब तुम चेक करो कि दूसरी पर्ची में क्या लिखा, मैंने जो पर्ची चुनी थी वो मैंने खा ली, अब दूसरी पर्ची से तुमको मालूम चल जाएगा कि मैं हारा कि जीता। हाँ, फर्नांडिस क्या देखता है कि दूसरी पर्ची में रन लिखा, तो उसको लगता है कि पहली पर्ची में जो कि सतीश ने चुनी उसमें विल लिखा था। तो वो सतीश से कहता है कि ये सारा पैसा पचास गुना करके तुम यहाँ से ले जा सकते हो। पर तभी सतीश यहाँ पर फर्नांडिस की अखंड बेइज्जती करता है। वो कहता है बे साले तो रूल्स रूल्स का गाना गाता है, पर असल में तो तू ही सबसे बड़ा चीटर है। दोनों ही पर्ची में रन लिखकर लोगों को मारता है। पर फर्नांडिस को ये बात समझ में नहीं आती। वो कहता है कि मुझको ये सब नहीं मालूम, तो ये सारा पैसा लेकर चला जा। पर तभी यहाँ पर क्लारा को गुस्सा आती है और वो सतीश और सोफिया और उसके दोस्त को यहाँ पर रोक लेती है। वो नहीं चाहती थी कि यहाँ से एक रुपए भी बाहर जाए। अब इस मूवी को रोककर मेरा बस क्लारा से एक सवाल है, अरे मैडम जी आप भूत हो, इतने सारे पैसों का क्या करोगी? खैर अब क्लारा और फर्नांडिस की फैमिली के बीच में लड़ाई होने लगती है और क्लारा काफी ताकतवर थी। तो जब वो यहाँ पर फर्नांडिस को चकमा देकर सतीश के पीछे पड़ जाती है तो सतीश को मालूम चल जाता है कि यहाँ पर पैसा छोड़ दो, तभी क्लारा उसका पीछा छोड़ेगी। तो वो यहाँ पर पैसा रखकर अपने फोन में भगवान का गाना लगाकर क्लारा को दूर रखता है अपने आप से। अब ये वाला सीन आपने कहीं ना कहीं इंस्टाग्राम पर देखा होगा। खैर अब ऐसा होता है कि तभी यहाँ पर फ्रांसिस टपक पड़ता है और सतीश से ये फोन लेकर क्लारा को दूर रखकर इस पैसे को उठाकर यहाँ से भागने के प्लान में होता है कि तभी यूट्यूब पर प्ले हो जाता है एड और फ्रांसिस क्लारा के हत्थों चढ़ जाता है। अब सतीश को यहाँ पर दुख नहीं था कि वो पैसा उसको नहीं मिल पाया कि तभी कोई हवेली से बैग फेंकता है और ये वही बैग था जिसमें काफी पैसे थे। साथ में इस हवेली से एक और बैग गिरता है जिसमें सोने के सिक्के होते हैं। दरअसल ये दोनों ही बैग फर्नांडिस ने फेंके थे क्योंकि फर्नांडिस के लिए रूल्स इज अ रूल्स और उसके हिसाब से सतीश इस गेम को जीत चुका था। तो फर्नांडिस ने सारे पैसे उसको दे दिए और बस यहीं पर ये मूवी थी एंड हो जाती है। इस मूवी का नाम है DD returs. खैर आपको क्या लगता है कि अगर आपको ऐसा गेम खेलने का मौका मिला तो आप इस गेम को कैसे जीत सकते हो? एकदम स्टार्टिंग से लेकर एंड तक बताना, ताकि मुझको भी मालूम चले कि मेरे व्यूअर्स कितने चालाक हैं। और ऐसे ही साउथ की नई नई मूवी की explanation के लिए सब्सक्राइब दिस चैनल नाउ.